हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका EXAM NEWS BY-JK में। तो दोस्तों, आज आप लोगों को इस वीडियो में हम Kanya uthan yojna 2023 जो कि फॉर्म फिलअप होना शुरू हो गया है, ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू हुआ है दोस्तों, कब से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, किनको किनको 50,000 रुपये मिलने वाले हैं दोस्तों। अगर आप फर्स्ट डिवीज़न हैं, सेकेंड डिवीज़न हैं, थर्ड डिवीज़न हैं तो किनको किनको मिलेगा, सारा कुछ इस वीडियो में बात किया गया है दोस्तों। क्या क्या गलती आपको नहीं करना है फॉर्म फिलअप करते समय, और फॉर्म फिलअप करने से पहले आपको अपने बैंक अकाउंट को जा कर के लिंक जरूर करवाना है। तो आप बिना बैंक अकाउंट लिंक करवाए, अपना डीबीटी करवाए बिना आप फॉर्म फिलअप नहीं करेंगे। तो दोस्तों, सारा कुछ आप लोग को इस वीडियो में बताया गया है, तो वीडियो में शुरू से अंत तक रहें, शुरू से अंत तक इस वीडियो को देखें, सारा इन्फॉर्मेशन आप लोग को इस वीडियो में मिलने वाला है। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के प्रेस जरूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
स्नातक पास किए हैं 2023 में सभी बच्चों के लिए स्नातक उत्तीर्ण जो मुख्यमंत्री कन्या उत्थान के तहत से जो 50,000 रुपये स्नातक उत्तीर्ण बच्चे को दिए जाते हैं, उनका ऑनलाइन आवेदन जो है दोस्तों स्टार्ट हो गया है। तो ये इसकी जो ऑनलाइन की निर्धारित जो तिथि की गई है वो 28 अगस्त से 30 सितंबर तक आप जो है इसे ऑनलाइन कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है Bihar sarkar की वेबसाइट पे बताई गई है, तो आप पूरा वीडियो देखिएगा। अगर एक भी चीज़ मिस हुआ दोस्तों तो आपका हो सकता है पैसा नहीं आए और दोबारा से आप लोगों को ये पुनः आवेदन करने का मौका भी नहीं दिया जाएगा। यह भी सख्त रूप में और साफ-साफ कह दिया गया है इसमें। तो सारी चीज़ों को ध्यान से सुनिएगा, मैं पॉइंट बाय पॉइंट सारे चीज़ों को आप लोग को क्लियर करता हूं। दोस्तों, क्या दिया गया है कि राज्य के अंगीभूत एवं सरकार से मान्यता प्राप्त संबंधी डिग्री महाविद्यालयों, तकनीकी संस्थानों से स्नातक उत्तीर्ण सभी कोटि के छात्राओं को प्रोत्साहन भत्ता के रूप में एक मुश्त 50,000 मात्र दिए जाने हेतु पोर्टल ये दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, पर आवेदन प्राप्त किया जा रहा है। मतलब आवेदन स्टार्ट हो चुका है। आवेदन को जो तिथि दी गई है दोस्तों वो देख सकते हैं आप, 28 अगस्त से 30 सितंबर तक आप आवेदन कर सकते हैं। इस योजना का लाभ उन्हीं छात्रों को देय होगा जो निम्न शर्तों को पूरा करेगा। तो कौन-कौन सा शर्त है जो आप पूरा करेंगे तभी आपको पैसा मिलेगा, वो हम आपको बताने वाले हैं, तो आप वीडियो में बने रहिएगा दोस्तों। देखिए, पहला जो शर्त दिया हुआ है कि बिहार राज्य के अस्थायी निवासी हो, तो आपको पहला बिहार राज्य का अस्थायी निवासी होना चाहिए। दूसरा पॉइंट में इन्होंने दिया है कि राज्य के अंदर अवस्थित अंगीभूत अथवा मान्यता प्राप्त संबंध डिग्री महाविद्यालयों संस्थानों को स्नातक, स्नातक समकक्ष उत्तीर्णता तिथि 1/4/2021 से 31/3/2023 के बीच में होना चाहिए। मतलब कि यानी अगर आप दोस्तों ग्रेजुएशन जो है 1/4/2021 से 2023 इनके बीच में अगर आपने ग्रेजुएशन किया है, इसके बीच में अगर आपका रिजल्ट आया है तो आप जो है आवेदन कर सकते हैं। आपके लिए ये पोर्टल वेबसाइट जो है दिया गया है, आप इस पे जो है 30 सितंबर तक, 28 अगस्त से 30 सितंबर तक जो है आप इसे आवेदन कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आपको स्नातक कब तक होना चाहिए दोस्तों, तो 1/4/2021 से 31/3/2023 के बीच में होना चाहिए। अगला कह रहा है कि लाभुक का खाता, मतलब जिसके, जिसका जो फॉर्म फिलअप कर रहे हैं उनका जो खाता है वह राष्ट्रीयकृत बैंक, यानी कि जो भी राष्ट्रीयकृत बैंक है, मान्यता प्राप्त निजी बैंक अथवा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का खाता बिहार राज्य में अवस्थित किसी शाखा में होना चाहिए। यानी कि अगर आपका पोस्ट ऑफिस में भी खाता है या फिर किसी भी प्राइवेट बैंक जो मान्यता प्राप्त है या फिर किसी सरकारी बैंक में अगर आपका खाता है तो उसी पे आपका पैसा जो है भेजा जाना भेजा जाएगा। लेकिन उस खाते में भी दोस्तों क्या बोला है ये आप समझिएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों के लिए। बोला गया है कि पास छात्राओं को सूचित किया जाता है कि जिनका भी आधार, जिनका भी आधार बैंक खाता से सीडेट मतलब डीबीटी, डीबीटी के लिए, मतलब सीडेट अलग होता है दोस्तों और आधार लिंकिंग अलग होता है। आप देख सकते हैं, आप जा करके अगर आपका खाता खुला हुआ है, अगर आप ये फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो आप अपना फॉर्म फिलअप करने से पहले आप अपने खाता जो है बैंक में जा करके बैंक के कर्मचारी से बोले उन्हें कि मेरा खाता सीडेड है कि नहीं, इसमें मेरा मुख्यमंत्री उत्थान योजना वाला पैसा आना है, आने वाला है, हो सकता है तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके ये वाला दिखा भी सकते हैं उन्हें, तो आप स्क्रीनशॉट इसे ले सकते हैं। बोला गया दोस्तों कि आधार बैंक खाता सीडेड नहीं है वो, वो बैंक से तुरंत संपर्क करे। आधार सीडिंग और खाता से आधार लिंकिंग अलग-अलग चीज है दोनों। देखते दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट क्या समझते हैं कि आधार सीडेड का मतलब होता है कि उनका आधार कार्ड जो है बैंक से लिंक होना चाहिए, लेकिन वो दोनों अलग-अलग चीज़ है दोस्तों। आधा-, आधार कार्ड का बैंक से लिंकिंग होना वो अलग चीज़ है और आधार बैंक खाता से सीडेड होना ये अलग चीज़ है। तो आप कर्मचारी को जाकर के बोलेंगे और दोनों चीज़ आपको करवा लेना है दोस्तों। आप देख सकते हैं साफ-साफ यहाँ बोला गया है कि पास छात्राओं को सूचित किया जाता है कि जिनका भी आधार बैंक खाता से सीडेड नहीं है वो बैंक से तुरंत संपर्क करें। आधार सीडिंग और खाता से आधार लिंक अलग-अलग चीजें हैं। जिनका भी बैंक खाता आधार के साथ सीडेड नहीं होगा उनका भुगतान नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपका, अगर आपका खाता सीडेड नहीं होगा बैंक अकाउंट से तो आपका जो है पेमेंट नहीं आने वाला है। ये आप बहुत ही जरूरी समझिएगा दोस्तों, क्योंकि अगर आप ये गलती करेंगे तो आपका पेमेंट हो सकता है नहीं आओ, आए और आप ये लाभ से चूक जाएंगे। आगे क्या पॉइंट दिया गया है इंपॉर्टेंट वो भी आप देख ले दोस्तों। बोल रहे यदि पात्र लाभुक दिनांक 30/9/2023 तक अपना रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं तो यह समझा जाएगा कि वे योजना का लाभ लेने के लिए इच्छुक नहीं हैं तथा दिनांक 30/9/2023 के पश्चात उन्हें अलग से मौका नहीं दिया जाएगा। तो साफ-साफ पहले ही आप लोग को इस पेपर के माध्यम से, Bihar sarkar के वेबसाइट के माध्यम से बता दिया गया है कि अगर, अगर आप 30/9 तक, जो कि लास्ट डेट है, उस डेट तक अगर आप फॉर्म फिलअप नहीं करते हैं तो इन्होंने साफ कहा है कि वह यह समझा जाएगा कि यो जो लाभुक हैं, मतलब जो पास किए हैं, वह यह लाभ नहीं लेना चाहते हैं। तो दोस्तों आप जब भी करें तो 30/9 से पहले कर लें, और करने से पहले आप ये चीज़ जरूर कंफर्म कर लें बैंक से जाकर के कि आपका बैंक अकाउंट जो है वो आधार से सीडेड है कि नहीं और साथ में आधार लिंक है कि नहीं, दोनों चीज़ चेक कर लें दोस्तों, क्योंकि दोनों में से कोई भी अगर एक भी गलती होगा तो आपका पैसा नहीं आने वाला है। तो आप अकाउंट को जरूर सीडेड करवा लें जाके बैंक अकाउंट से दोस्तों, और साथ में आप 30/9/2023 तक अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें। उसके पश्चात जो है आप लोग को अलग से मौका नहीं दिया जाएगा। साफ-साफ बोल दिया गया है कि अगर 30 सितंबर तक आप ऑनलाइन नहीं करते हैं सारा कुछ सुधरवाने के बाद, तो फिर अलग से आपको मौका नहीं दिया जाएगा। तो समय रहते दोस्तों आप लोग सारा कुछ करवा लीजिए। चलिए लास्ट पॉइंट क्या है वो बताता हूं, उसके बाद विशेष चर्चा करेंगे दोस्तों। दिया गया कि योजना से संबंधित विस्तृत निर्देश विभागीय वेबसाइट, आप इस वेबसाइट पे जाकर के सारा कुछ देख सकते हैं। और मोबाइल नंबर दिया गया है तकनीकी सहायता के लिए, अगर आपको कुछ डाउट है तो ये दो नंबर दिया गया है, इस पर आप फ़ोन करके पूछ भी सकते हैं या इस ईमेल आईडी पे आप मेल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपका जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, पहला इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि 30/9/2023 इससे पहले पहले आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। इसके बाद आपको मौका नहीं दिया जाएगा अलग से। अगर आप नहीं भरते हैं तो लाभ यह समझा जाएगा कि आप इसके लिए इंटरेस्टेड नहीं है और आपको पैसा नहीं दिया जाएगा और बाद में कोई भी इसके लिए अलग से आपका डेट नहीं निकाला जाएगा। साथ में दोस्तों अगर आपका भरने के बाद भी, अगर आप फॉर्म फिलअप कर दिए हैं उसके बाद भी अगर आपका बैंक अकाउंट, अगर आपका बैंक अकाउंट जो है आधार से सीडेड नहीं है तो आपके अकाउंट में पैसा नहीं आने वाला है। तो दोस्तों और ये दोनों चीज़ें जो है आप कंफर्म कर लें। अभी बहुत सारा डेट है, आप जैसे ही बैंक कल ओपन होता है आप बैंक जाएं, पहले आप बैंक काउंटर पे जाके उनके कर्मचारी से मिले और उन्हें बोले कि मेरा आधार खाता जो है सीडेड है कि नहीं, ये वाला पूरा पॉइंट आप नहीं हो तो उन्हें पढ़ा दें, इसका आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लें और ये पॉइंट उन्हें पढ़ा दें कि ऐसा बोल रहा है, ये मुझे क्लियर होना चाहिए मेरे बैंक अकाउंट में ताकि मेरा पैसा आ जाए। दोस्तों अगर आपका ये क्लियर नहीं होगा तो आपका पैसा नहीं आने वाला है और आपको आवेदन 30/9/2023 से पहले कर लेना है, क्योंकि आप जानते हैं जब लास्ट डेट होता है तो थोड़ा साइट भी स्लो हो जाता है। इसीलिए कोशिश कीजिएगा दोस्तों कि 30/9/2023 से पहले आप जो है अपना फॉर्म फिलअप कर ले। मतलब अभी एक महीने का टाइम है लगभग, आज 30 अगस्त है तो एक महीने का मतलब 30 सितंबर तक आपका डेट है, तो एक महीने में आसानी से आशा करते हैं कि आप लोग भर लेंगे। दोस्तों इसी तरह का इंपॉर्टेंट वीडियो अपने चैनल पे हम लाते रहते हैं, तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले दोस्तों, ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग के पास पहुंच सके। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।